हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार दोबारा से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, भूल कर भी मत बेचना। एक और Penny Stock के बारे में चर्चा करूँगा, एकदम नया Penny Stock है, फ्रेश Penny Stock है, ठीक है। एक हमारे मित्र है, उनका बहुत धन्यवाद कर देना चाहता हूँ, नाम नहीं रिवील कर सकता, ठीक है। और उन्होंने इंस्टाग्राम के माध्यम से शेयर किया था स्टॉक का नाम, उन्होंने बताया था सर आप ये स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, क्या आप बता सकते हो कि आपको कैसा लग रहा है। जब मैंने क्रॉस चेक किया तो मुझे भी वो स्टॉक काफ़ी पसंद आया, इसलिए उन्हीं की वजह से आज ये स्टॉक आपके साथ शेयर कर पा रहा हूँ। तो thanks to him, और आप भी धन्यवाद कीजिए। मैं आपको उनका दिखाता हूँ कि उन्होंने कौन से स्टॉक का नाम दिया और उन्होंने क्या लिखा था। आप देख सकते हो हमारा इंस्टाग्राम चैनल है, इन भाई ने ये शेयर किया था, ठीक है। और जब जब भी मुझे मौका मिलता है मैं रिप्लाई करने का प्रयास करता हूँ। तो रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी से भाई कि हो सके तो वीडियोस को शेयर करो फेसबुक में, ठीक है। अब शेयर करने से होगा क्या दोस्तों, प्लानिंग कर रहा हूँ कि बहुत जल्द एक पर्सनल ग्रुप बनाऊँ जो स्टॉक्स में, देखो स्विंग ट्रेडिंग के मेरे मेरे पास बहुत सारे स्टॉक्स आते हैं। जैसे अभी आपको पता है we to retail आया था, रिलायंस आया था, ठीक है, आपका आर पावर आया था। ऑलमोस्ट सभी ने हमें फोर्टी परसेंट और we to retail ने हमें पच्चीस परसेंट और रिलायंस हमें ऑलमोस्ट दस परसेंट के रिटर्न दे रहा है मात्र एक महीने के अंदर। और we to retail ने मात्र पाँच छः दिनों के अंदर प्रॉफिट दिया था और आर पावर ने भी आठ नौ दिनों के अंदर प्रॉफिट दिया था। अगर आपको भी ऐसे रिटर्न चाहिए तो भाई शेयर करो फेसबुक में, और शेयर करने का मुझे मैसेज करो मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर स्क्रीनशॉट के साथ, ताकि मैं दो काम होंगे। एक तो हर संडे मेरी क्लास होती है फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट, उसमें मैं आपको पार्टिसिपेशन लिंक दे सकूं, रिकॉर्डेड क्लास होती है ताकि आप सीख सको, ठीक है, आपकी भी ग्रोथ हो मेरी भी ग्रोथ हो। साथ में दूसरा चीज़ है दोस्तों, उसमें से तीन सौ चार सौ लोग मुझे मैसेज करते हैं स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो उन तीन सौ चार सौ में चार सौ में से मात्र कुछ पचास लोग होंगे जो रेगुलर है, ठीक है, दस बीस लो, लोग होंगे जो रेगुलर है। तो दस बीस लोगों के साथ मैं सोच रहा हूँ कि अलग से ग्रुप बनाओ। तो भाई मैं चाहता हूँ कि आप भी उस ग्रुप में आओ, ठीक है, दस बीस को बढ़ा के सौ करो, ठीक है, ताकि सौ बंदों की हमारी आर्मी हो और हम जिस स्टॉक को बाय करें डेफिनेटली एक अच्छा पैसा हम बना सकें। तो पूरी एक टीम बनेगी, उससे आपका बेनिफिट होगा, हमारा भी बेनिफिट होने वाला है। तो अब आपकी मर्जी, आपको क्या करना है, शेयर करना तो कर सकते हो। नाम आपने देख लिया स्टॉक का नाम, जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, चाहो तो आप छोड़ सकते हो। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो देखो, मज़े करो कि मैं ये स्टॉक क्यों सिलेक्ट कर रहा हूँ और मुझे ये स्टॉक क्यों पसंद आ रहा है। और लास्ट में जो आज तक मैंने कभी शेयर नहीं किया, एक लास्ट में छोटी सी एक एनालिसिस है जो आज तक मैंने मैंने कभी Penny Stock में नहीं बताई है, तो डेफिनेटली वो पक्का देख लेना। इन्हीं इन्हीं भाई का क्वेश्चन था तो उसका रिप्लाई दूंगा।
तो दोस्तों स्टॉक का नाम आपने पढ़ लिया है, नाम आपको दोबारा बता देना चाहता हूँ। एक बीएसई का Penny Stock है, राइट, एनएससी में ट्रेड नहीं होता है इसका। तो आपकी मर्जी, आपको इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना, आप, आप खुद अपने आप से पूछो कि आप क्या करना चाहते हो। और हमेशा बोलता हूँ दोस्तों, डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूँ, डिस्क्लोज कर देना चाहता हूँ, इस स्टॉक में मेरी खुद की वो हो रखी है, क्या बोलते हैं, होल्डिंग है। और साथ में रिक्वेस्ट करूँगा भाई प्लीज़ आप खुद की पहले एक बार रिसर्च ऐड कर लेना और साथ में दो परसेंट का रूल पक्का फॉलो कर लेना, जो आपकी मंथली इनकम है उसको पक्का यूज़ कर लेना। दो परसेंट का रूल क्या कहता है, जो भी आपकी मंथली इनकम है उसका छो, छोटा सा हिस्सा Penny Stock में इन्वेस्ट करो, बस, उससे ज़्यादा मत करो। अगर करना चाहती हो बहुत बड़ा पैसा तो वो तब करो जब आपको कम से कम पाँच से दस साल का एक्सपीरियंस हो जाए सिर्फ Penny Stock को देखने देखने में। अगर हो जाता है तब करो, अगर नहीं है तो छोटा मोटा करो और खुश रहो। छोटे छोटे गेन ही लॉन्ग टर्म में बहुत बड़े गेन बन जाएंगे, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। अब बात करते हैं इस स्टॉक के बारे में। आपको जैसे पता है ये भी एक N B F F C activity करती है, जैसे बजाज फाइनेंस हमारा सेम पीयर कंपैरिजन में आता है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि बजाज फाइनेंस को छोड़ो, इस Penny Stock को Buy करो। मात्र चौवालीस पैसे का स्टॉक दिख रहा है आपको, ठीक है। हाई लो आप चेक चेक कर सकते हो और बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते में आपको अभी दिख रहा है, मिल रहा है मतलब। और साथ में एक रुपये का प्लेज नहीं है, साथ में कैश भी कुछ भी नहीं है और आर ओ सी और ये भी पॉजिटिव है, जो एक अच्छा साइन है। साथ में डिविडेंड यील्ड आपको एक रुपये का नहीं दे रहा है, ठीक है। अब आगे लेके चलता हूँ। कंपनी आपकी डेट फ्री है, जैसे मैंने आपको बताया, कर्जा एक रुपये का नहीं है। अब भैया एक रुपये का Penny Stock का कर्जा नहीं है तो इसका मतलब थोड़ा ना कि ये स्टॉक अच्छा होगा। दोस्तों देखिए, मैं आपको क्यों बोलता हूँ कि एक रुपये का स्टॉक डेट फ्री है तो अच्छा होगा। तो समझो बहुत सारे स्टॉक्स है एक रुपये के जो डेट फ्री नहीं है, कर्जा हो रखा है दस दस करोड़ का। बात को समझो भाई, सोचो ज़रा इस बार, इसको इस प्रकार से सोचो, गलती से अगर इस स्टॉक को एक करोड़ का प्रॉफिट हो गया मान लो, तो भाई इन इसका जो प्रॉफिट होगा, नेट प्रॉफिट होगा ऑलमोस्ट सत्तर सत्तर अस्सी लाख का होगा। लेकिन मान लो एक ऐसा स्टॉक है जिसके पास दस करोड़ का कर्जा है और एक रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, अगर उसको एक करोड़ का प्रॉफिट होगा तो भैया उसको तो उतना तो इंटरेस्ट देना पड़ जाएगा, समझ पा रहे हो। इसलिए मैं कहता हूँ कि डेट फ्री एक रुपये का Penny Stock अच्छी बात होती है। बहुत लोग नीचे कमेंट करते हैं क्या फ़ायदा, यूजलेस है कि एक रुपये का डेट फ्री Penny Stock है तो क्या फ़ायदा, कुछ नहीं है भैया, समझ रहे हो। तो ये थोड़ा समझने का प्रयास करा करो। अगर एक रुपये का डेट फ्री Penny Stock है तो बहुत बड़ा बड़ी फ़र्क पड़ता है, ठीक है। और साथ में कंपनी आपको लगातार प्रॉफिट दे रही है जैसे मैंने आपको बताया, और साथ में प्रमोटर होल्डिंग मात्र टू परसेंट है। यही एक सबसे बड़ा कारण था जो भाई ने नीचे कमेंट करके पूछा था, भाई दो परसेंट की होल्डिंग है क्या करें। अब आपसे बोल बोल देना चाहता हूँ, अब आपको क्या लगता है कि दो परसेंट की होल्डिंग है तो पैसा लगाना चाहिए? आप खुद सोचो, अगर आपको लगता है नहीं लगाना चाहिए मत लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप सब सबकी अपनी रिसर्च होती है, सबकी अपनी एनालिसिस होती है। तो सब आपका ध्यान से देखोगे तो आप देख सकते हो कि एक बजाज फाइनेंस कैटेगरी कैटेगरी मतलब उसका कामकाज सेम कामकाज सेम बिजनेस है, ठीक है। बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो दोस्तों आप देख सकते हो साठ लाख के आसपास का प्रॉफिट कंपनी ने दिखाया है। बात करता हूँ प्रॉफिट की तो अट्ठानवे अठारह लाख का नेट इनकम या नेट प्रॉफिट देखने को मिला है और लगातार ये स्टॉक आपको ये कंपनी छोटा मोटा बीस लाख का नौ लाख का प्रॉफिट देने में लगी है। बात करते हैं हर साल की परफॉर्मेंस, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी की सेल्स में आपको एक डाउनग्रेड देखने को मिलेगा, मतलब ग्रोथ डाउन हुई है। 1.89 करोड़ के आसपास की सेल्स अभी तक हो चुकी है। साथ में एफ आई ट्वेंटी में 2.43 करोड़ के आसपास की सेल्स देखने को मिलती है। अगर बात करता हूँ नेट प्रॉफिट की तो नीचे लेके चलता हूँ, तो लगातार चार साल से कंपनी प्रॉफिटेबल है, एटलीस्ट आपको छोटा मोटा प्रॉफिट दे रही है और पास्ट में कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है। तो दोस्तों हमारा एक पैरामीटर तो सक्सेसफुली डन हो गया, डेट फ्री है, एक रुपये का प्लेज नहीं है और साथ में प्रॉफिट एंड लॉस लास्ट पाँच सालों में डन हो चुकी है। सब बस एक चीज़ की कमी है, प्रमोटर होल्डिंग टू परसेंट है, बस एक यही कमी है, बाकी सब कुछ बढ़िया है। लेकिन दोस्तों उसकी भी टेंशन नहीं है, अभी आपको दिखाता हूँ स्टॉक में और क्या बढ़िया है। जो पैरामीटर मैंने आज तक कभी शेयर नहीं किया, अभी बतलाऊंगा वो पैरामीटर क्या है एक और। दोस्तों आप देख सकते हो इस एक रुपये के पेन स्टॉक के आसपास के में ऑलमोस्ट तैंतीस करोड़ के आसपास का इसके पास रिजर्व पड़ा हुआ है, साथ में जीरो रुपये का लोन है जैसे मैंने आपको बतलाया। एंड अगर बात करता हूँ प्रमोटर होल्डिंग, मैंने आपको बतलाई टू परसेंट के आसपास की होल्डिंग है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ध्यान रखो, एक नया पॉइंट बता रहा हूँ आपको, अगर आप ध्यान दोगे पब्लिक नाइन्टी सेवन परसेंट है। अब दोस्तों देखो ये पब्लिक जो होती है इसको आप क्रॉस वेरीफाई करो, ठीक है। आज तक कभी एक वेबसाइट नहीं बताई मैंने आपको, एक आज नई वेबसाइट बता रहा हूँ, उसके थ्रू आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो कि इसमें किस किस की होल्डिंग है। अगर आप इस प्लस में क्लिक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि भैया इसमें किस किस का पैसा लगा। इसमें आपको इतनी डिटेल्स नहीं मिलती है, तो मैंने आपके लिए एक नई वेबसाइट बता रहा हूँ, उसमें आप जाके क्रॉस चेक किया करो कि भैया पब्लिक की होल्डिंग कितनी है। मतलब पब्लिक का मतलब मेरा है जनरल पब्लिक से, जनरल पब्लिक का मतलब होता है रिटेल, ठीक है, ध्यान रखो जनरल पब्लिक का मतलब रिटेल। तो इस पब्लिक के जो आपको दिख रहा है ना, इसके अंदर सभी पब्लिक आते हैं। सब पब्लिक मतलब जो बड़े-बड़े प्लेयर्स होते हैं उनको भी पब्लिक, पब्लिक में इंक्लूड किया जाता है इसमें। लेकिन अगर आप दूसरी वेबसाइट में चेक करते हो तो उसमें उसको इंक्लूड नहीं किया जाता है, सिर्फ उसको सेपरेट रखा जाता है जनरल पब्लिक को। तो उसको एक बार आप चेक कर लिया करो इस वेबसाइट के थ्रू। दोस्तों आप देख सकते हो ये वेबसाइट, ये मनी रेडिफ की मैंने वेबसाइट खोल के आपको ऊपर नाम दिख जाएगा N C L research and financial services, ठीक है। इमेज थोड़ी क्रॉप हो रही है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये तो चलो ठीक है दो परसेंट है तो हमने आपको पहले दिखा चुके हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान नीचे देखोगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर जो आपको अदर्स की होल्डिंग है वो 82 परसेंट है। अदर्स का मतलब दोस्तों यहाँ रिटेल का नहीं है, ठीक है। रिटेल होता क्या है आपको बता देना चाहता हूँ, ये रहा, ये जनरल पब्लिक दिख रहा है, ये होता है अपना रिटेल। रिटेल की होल्डिंग मात्र पंद्रह परसेंट के आसपास है और लगातार पंद्रह परसेंट है, ठीक है। एंड ये अपनी रिटेल की होल्डिंग स्टॉक में कितने की, पंद्रह परसेंट की। बाकी जो होल्डिंग आप बोल सकते हो 82 परसेंट के आसपास किसके होल्डिंग है, बड़े प्लेयर्स की, अदर्स है। अब अदर्स में कुछ भी हो सकता है, हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब किससे होता है कि स्टॉक में रिटेल की होल्डिंग कितनी है। तो रिटेल की होल्डिंग मात्र पंद्रह परसेंट है। ये नई चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। कभी भी चेक कर लिया करो, जिस स्टॉक में पब्लिक ज़्यादा होती है उसमें ये भी चेक किया करो कि रिटेल की होल्डिंग कितनी है। तो आप कहाँ से चेक करोगे, इधर से, ये मनी रेडिफ की डोमेन है, आप खोल लेना, ठीक है। आप सर्च मार लेना, वहाँ पर एक ऑप्शन होता है शेयर पैटर्न का, उस पर क्लिक करो, वहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। तो ये एक रीज़न है स्टॉक को देने का और कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी सब पैरामीटर सक्सेसफुली डन हो चुके हैं। एक पैरामीटर नहीं मिल रहा था कि भाई प्रमोटर हैंडलिंग थोड़ी सी कम है, लेकिन वो यहाँ से मैच हो चुका है क्योंकि रिटेल की होल्डिंग बहुत कम है। मैं आपको हमेशा क्या कहता हूँ, अगर आप ध्यान से मेरे वीडियोस देखते हो वही स्टॉक मल्टीबैगर बनेगा। एक सेकेंड है, वही स्टॉक मल्टीबैगर बनेगा जो जिस स्टॉक में रिटेल की होल्डिंग है, रिटेल मतलब जनरल पब्लिक, ठीक। दोस्तों स्टॉक के हाई लॉस की अगर आप गूगल में चेक करते हो तो स्टॉक में आपका हाई दिखेगा मात्र बीस तीस रुपये का, लेकिन अगर आप इसको बीएसई और जीरोधा में चेक करोगे तो आपको दो सौ पैंतीस रुपये का हाई दिखेगा, क्योंकि दोस्तों स्टॉक ने स्प्लिट और बोनस दिया है, इसी वजह से स्टॉक का प्राइस आपको आज इतना नीचे दिख रहा है। जो आपको दिख रहा है ना बड़ी बड़ी कैंडल, इसका मतलब स्टॉक ने स्प्लिट या बोनस दिया था, जो इसे जीरोधा के चार्ट में नहीं हो पाता है और गूगल में वो चीज़ें शो नहीं होती है जब वो आपका स्प्लिट और बोनस होता है। तो आप क्रॉस चेक कर सकते हो, बीएसई में जाना, वहाँ पर एक अनाउंसमेंट का टैप होगा, वहाँ क्लिक करना, वहाँ को आपको दिख जाएगा बोनस और स्प्लिट। तो यहाँ कोई झूठ नहीं है कि दो सौ बत्तीस रुपये गया नहीं, कभी गया है, ठीक है। बात करते हैं स्टॉक के चार्ट की। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक लगातार एक हाई राइज का पैटर्न बना रहा है एंड ये दोस्तों सपोर्ट एरिया बन चुका है, क्योंकि पहले रेजिस्टेंस था, अब ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। आप दोस्तों देख सकते हो रेजिस्टेंस था पहले, ठीक है, अब ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है ये एरिया। तो यही एरिया हमारा एक बाय जोन बनता है। आप स्टॉक को यहीं कहीं बाय करके चल सकती हो, इधर कहीं, ठीक है। और आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो मात्र सत्ताईस पैसे के आसपास का। जी हाँ दोस्तों, इस स्टॉक में आपको अगर चाहो तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो सत्ताईस पैसे का। रिपीट कर देता हूँ, अगर आप चाहो तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो सत्ताईस पैसे का। आपको सोच रहे होंगे भैया सत्ताईस पैसे का इस Penny Stock में स्टॉप लॉस लगाने का कोई सेंस नहीं बनता। भाई आपकी मर्जी, मैं हमेशा बोलता हूँ स्टॉप लॉस एक हैबिट है, अगर लगाओगे तो लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा, नहीं लगाओगे तो कभी नहीं बनेगा, मर्जी आपकी। एंड दोस्तों एक और ऐड कर देना चाहता हूँ, अगर आप चाहो तो स्टॉक को अट्ठावन पैसे के ऊपर और ऐड कर सकते हो। या आपको हाई दिख रहा है, जैसे स्टॉक अपना हाई ब्रेक करेगा आप डेफिनेटली स्टॉक में और ऐड कर सकते हो। अट्ठावन रुपये ब्रेक हो, ब्रेक होते ही स्टॉक आपको में एक नई तेज़ी देखने को मिल सकती है, जो स्टॉक को एक रुपये तक लेके जा सकता है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली आप इस चौवालीस पैसे के Penny Stock को जितना नीचे गिरे उतना Buy कर सकते हो, लेकिन शर्त है आपको सत्ताईस पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगाना है। जिनको नहीं लगाना मत लगाए, लेकिन हाँ वो दो परसेंट का जो मंथली इनकम का रूल है उसको पक्का फॉलो कर लेना। और साथ में आपका जो भी लगता है आपकी रिसर्च अगर आपको अलाउ करती है Buy करने की तो आप कर सकते हो, अगर नहीं करती तो आप स्टॉक को इग्नोर कर सकते हो। साथ में टारगेट दस रुपये, वो दोस्तों फ्यूचर की बात है, अभी पहले स्टॉक का एक रुपये और दो रुपये के टारगेट आने दो, उसके बाद हम बात करेंगे कि स्टॉक कहाँ जा सकता है। पहले एक दो रुपये टारगेट आ जाएगा, उसके बाद दस रुपये के टारगेट भी स्टॉक के आराम से आ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों दो सौ बत्तीस रुपये से स्टॉक नीचे गिरा है तो डेफिनेटली भाई थोड़ा स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो वीडियो को समाप्त करता हूँ, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।